जय श्री कृष्ण दोस्तों, B.S sharma family में आपका स्वागत है। दोस्तों, जब हमारे जीवन में कोई खुशखबरी आने वाली होती है या अच्छा समय आने वाला होता है या बुरा समय आने वाला होता है तो ईश्वर कई संकेत देता है जिनका हमारे जीवन से संबंध जुड़ा होता है। दोस्तों, आज कुछ ऐसी ही संकेतों की जानकारी दे रहे हैं कि अगर आपको संतान की प्राप्ति होने वाली होती है या पुत्र संतान की कामना रखते हैं तो आपको कौन से संकेत दिखाई देते हैं। दोस्तों, बहुत सी घटनाएँ ऐसी होती हैं जिनका कई लोग शुभ और अशुभ संकेत मानते हैं, जैसे बिल्ली का रास्ता काटना अशुभ संकेत माना जाता है, इसी तरह से कुत्ते का रोना भी अशुभ संकेत माना जाता है। ऐसे ही दोस्तों बहुत से संकेत होते हैं जब आप बच्चे के लिए प्लानिंग कर रहे हैं या गर्भधारण के लिए विचार बना रहे हैं तो आपको या आपके परिवार में किसी को भी इस तरह के संकेत दिखाई देते हैं तो आप इससे निश्चित हो सकते हैं कि आपको शीघ्र ही खुशखबरी मिलने वाली है, संतान की प्राप्ति होने वाली है या फिर पुत्र संतान की प्राप्ति होने वाली है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम शास्त्रों के अनुसार, ग्रंथों के अनुसार ऐसे कौन से संकेत हैं जिनके द्वारा आप ये पता लगा सकते हैं कि आपको शीघ्र ही संतान की या फिर पुत्र संतान की प्राप्ति होने वाली है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम कुछ ऐसे ही संकेत आपको बताने वाले हैं जो संतान प्राप्ति के होते हैं या पुत्र प्राप्ति के होते हैं। दोस्तों, उसकी जानकारी देने से पहले अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब अवश्य ही कर ले, बगल में बेल आइकन को दबा दें जिससे मेरी आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों, ये जो संकेत है, देखिए आपके स्वप्न में भी दिखाई दे सकते हैं और आपके रियल लाइफ में भी, यानी आपके जीवन में भी अगर ऐसी घटनाएं घटती हैं तो आप इनसे समझ सकते हैं कि आपको शीघ्र ही खुशखबरी मिलने वाली है। दोस्तों, ये जो संकेत हैं, देखिए खुशहाली का प्रतीक माना जाता है, यानी शीघ्र ही आपको धन की प्राप्ति हो सकती है या फिर कोई खुशखबरी मिल सकती है। दोस्तों, ये संकेत आपके परिवार में किसी को भी दिखाई दे सकते हैं, आपको भी, आपके बड़े बुजुर्गों के भी दिखाई देते हैं, तो आप निश्चित ही इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपको शीघ्र ही संतान की या फिर पुत्र संतान की प्राप्ति होने वाली है। दोस्तों दोस्तों सबसे पहला संकेत ये है कि अगर आपको कोई साधु संत आपके घर पे आता है या अचानक से आपके घर पे आ जाए और या फिर आपको सपने में दिखाई देता है, आपको आशीर्वाद देता हुआ, या आपके बड़े बुजुर्ग आपको स्वप्न में दिखाई देते हैं खुश होते हुए या आशीर्वाद देते हुए, तो ये बहुत ही शुभ संकेत माना जाता है। कहते हैं शीघ्र ही आपको खुशखबरी मिलने वाली है, आपको पुत्र संतान की प्राप्ति होने वाली है। दोस्तों, इसी तरह से अगर आपके घर में अचानक से जो चींटियाँ होती हैं या चींटियों का जो समूह होता है वो अचानक से आपके घर में आता है, या फिर उनके मुंह में जो अंडे होते हैं, अंडे लेकर अगर वो आपके घर में आती हैं तो शीघ्र ही आपको बहुत ही खुशखबरी मिलने वाली है। पुत्र संतान होने के संकेत माना जाता है।
दोस्तों, ऐसे ही अगर आपके घर पर कोई गाय आती है और आपके घर पर रबाने लगती है, यानी आवाज़ देने लगती है, या आप कहीं जा रहे हैं तो आपको सफ़ेद रंग की गाय दिखाई देती है तो यह भी बहुत ही शुभ संकेत माना जाता है कि आपको शीघ्र ही संतान की या खुशखबरी मिलने वाली है। दोस्तों, इसी तरह से अगर आपके घर पे पक्षी आने लग जाए और विशेष रूप से जो छोटे वाली चिड़िया होती हैं या फिर तोता होता है तो बहुत ही शीघ्र आपको खुशखबरी मिलने वाली होती है। दोस्तों, सुबह के समय अगर आपको घंटियों की आवाज़ सुनाई दे अचानक से या फिर शंख की या भजन कीर्तन की, इस तरह का अगर आपको अचानक सुनाई देता है सुबह के समय तो बहुत ही शुभ संकेत माना जाता है। इसी तरह से अगर आपको देखिए कोई गिफ्ट के तौर पर उपहार में अगर लड्डू गोपाल जी दे जाए या किसी भी भगवान की तस्वीर अगर आपको दे जाता है तो यह भी बहुत ही शुभ संकेत माना जाता है। या स्वप्न में आप लड्डू गोपाल जी को कुछ खिलाते हुए या पूजा करते हुए देख रहे हैं तो यह भी बहुत ही शुभ संकेत माना जाता है कि आपको शीघ्र ही पुत्र संतान की प्राप्ति होने वाली है। दोस्तों, जटा वाला नारियल देखना या कोई आपको प्रसाद में आपकी झोली में डालता हुआ देख रहे हैं तो यह भी बहुत ही शुभ संकेत माना जाता है, क्योंकि नारियल श्रीफल माना जाता है और ये पुत्र का संकेत माना जाता है। तो अगर आपको इस तरह का दिखाई देता है तो यह भी बहुत ही शुभ संकेत माना जाता है। दोस्तों, अगर आपको प्रसाद में या स्वप्न में अगर आप आम देखते हैं फलों में, केला, तरबूज या फिर कोई आपको दूध देता हुआ दिखाई देता है तो यह भी बहुत शुभ संकेत माना जाता है कि शीघ्र ही आपको खुशखबरी मिलने वाली है, संतान की प्राप्ति होने वाली है। दोस्तों, सुबह के समय अगर आप सफ़ेद दही का या दूध को देखते हैं तो यह भी बहुत शुभ संकेत माना जाता है। दोस्तों, इसके अलावा अगर आपके घर में देखिए पहले चूहे नहीं थे, अगर आपके घर में अचानक से छोटे छोटे चूहे हो गए हैं जो ब्राउन कलर के होते हैं, काले वाले नहीं, छोटे वाले जो ब्राउन कलर के चूहे अगर हुए हैं तो बहुत ही शुभ संकेत माना जाता है। यह भी संतान प्राप्ति का, खुशखबरी का संकेत माना जाता है, क्योंकि चूहे भी गणेश जी का स्वरूप माना जाता है। बहुत ही शुभ संकेत माना जाता है अगर आपके घर में छोटे छोटे चूहे हो गए हैं, पहले नहीं थे और अचानक ही हो गए हैं। दोस्तों, ये जो संकेत है, देखिए आप संतान की प्लानिंग कर रहे हैं उससे पहले भी दिखाई दे सकते हैं। अगर आप गर्भवती हैं उस समय पर भी आपको दिखाई देते हैं तो भी, और घर में किसी भी सदस्य के साथ ऐसी घटनाएँ, ऐसे संकेत दिखाई देते हैं तो बहुत ही शीघ्र आपको खुशखबरी मिलने वाली है, संतान की प्राप्ति होने वाली है। इसके अलावा भी दोस्तों, अगर आप स्वप्न में आसमान देखते हैं, आकाश देखते हैं और आपको साफ पानी दिखाई देता है, यह भी बहुत शुभ संकेत माना जाता है। यह भी संतान प्राप्ति का संकेत माना जाता है। दोस्तों, हमारे जीवन में कई ऐसी घटनाएं घटती हैं जिनका हमें ज्ञान नहीं होता, जिनको हम समझ नहीं पाते। दोस्तों, ये शास्त्रों के अनुसार बताई हुई बातें हैं। अगर आपको देखिए ये संकेत दिखाई देते हैं तो निश्चित ही आपको बहुत ही शीघ्र खुशखबरी मिलने वाली है, संतान की प्राप्ति होने वाली है। साथ ही दोस्तों, अगर ये संकेत दिखाई दिए हैं तो आपको कोई खुशखबरी यानी धन से संबंधित आर्थिक जो परेशानी है वो भी दूर हो सकती है। दोस्तों, अगर आपको हमारी जानकारी वीडियो पसंद आई है तो उसको लाइक अवश्य ही करें। आप सभी को जय श्री कृष्णा।